नमस्कार दोस्तों, मैं यश गौतम, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, TDS on salary की कैलकुलेशन कैसे करें, आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं। दोस्तों, किसी एम्प्लॉय की सैलरी में इंक्रीमेंट हो जाता है तो उस कंडीशन में आप सैलरी पर TDS कैसे कैलकुलेट करेंगे और 87 ए रिबेट क्या है, कितनी होती है और कहां पर इसको हमें क्लेम करना होता है, तो आज इस वीडियो में मैं आपको वो भी बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंत तक बने रहें और यदि आपने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए ऐसी बेनिफिशियल वीडियोस के लिए। तो दोस्तों चलते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। TDS on salary की कैलकुलेशन करने से पहले आपको इनकम टैक्स स्लैब रेट पता होना चाहिए करंट ईयर के या फाइनेंशियल ईयर के जिसमें आप TDS की कैलकुलेशन कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा एक एम्प्लॉई है और जिसकी सैलरी है साढ़े बारह लाख रुपए। अब ये साढ़े बारह लाख रुपए ही क्यों लिए मैंने, मैं आपको बता देता हूँ। हमारे जो इनकम टैक्स स्लैब रेट है जिसमें कि हमारे फाइव परसेंट टैक्स की इनकम, ट्वेंटी परसेंट टैक्स की इनकम और थर्टी परसेंट टैक्स की इनकम तीनों ही इसमें इंक्लूड हो जाएंगी और कैसे कैलकुलेट करनी होंगी वो भी मैं आपको बता दूंगा। अब डिडक्शंस इसकी हैं एक लाख पचास हज़ार, यानी कि डिडक्शंस मैं आपको साधारण शब्दों में बताऊं तो ये है इन्वेस्टमेंट, मतलब कि एम्प्लॉय ने इन्वेस्टमेंट की है, जैसे कि एलआईसी में की हो, मेडिकल इंश्योरेंस कराया हो या इसके अलावा कोई अदर इन्वेस्टमेंट की हो। दोस्तों मैंने डिडक्शंस के ऊपर एक वीडियो बना रखी है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस वीडियो को भी जाकर देख सकते हैं। काफ़ी सारी डिडक्शंस होती हैं और उनके द्वारा आप टैक्स सेविंग कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों हमारी टोटल सैलरी, हम क्या करते हैं, ईयरली की जो सैलरी है हमारी साढ़े बारह लाख रुपए, डिडक्शंस हैं डेढ़ लाख रुपए। तो हम क्या करेंगे, अब हमारी ये हो जाएगी टोटल सैलरी, यानी कि टैक्सेबल सैलरी भी इसको हम कह सकते हैं, इसको हम टैक्सेबल सैलरी भी कह सकते हैं। ठीक है, हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो हमारी ईयरली की सैलरी है ये वाली साढ़े बारह लाख माइनस डिडक्शंस, इसको माइनस कर देंगे तो कितनी हो जाएगी, ग्यारह लाख रुपए। ठीक है, तो इसको हम टोटल सैलरी या टैक्सेबल सैलरी कह सकते हैं, कितनी, ग्यारह लाख रुपए। अब आते हैं इनकम टैक्स स्लैब रेट पर। तो दोस्तों ये एग्जाम्प्टेड इनकम, तो जो हमारी इनकम टैक्स स्लैब रेट है, तो मैं आपको इसमें ओल्ड स्लैब रेट बता रहा हूँ। इस ईयर में आपको न्यू स्लैब रेट और ओल्ड स्लैब रेट दिए गए हैं। ठीक है, तो आप इसी प्रकार ही न्यू स्लैब रेट भी तैयार कर सकते हैं। तो एग्जाम्प्टेड इनकम जो होती है as per income tax slab rate के अनुसार, तो ढाई लाख तक यदि आपकी इनकम है तो उस पर कोई भी TDS डिडक्ट नहीं होगा।
ठीक है। और फाइव परसेंट टैक्स किस पर कैलकुलेट होता है? ढाई लाख से पाँच लाख, यानी कि ढाई लाख एग्जाम्प्ट और ढाई लाख पर फाइव परसेंट, ठीक है। यदि आपकी मान लीजिए पाँच लाख रुपए सैलरी है, ढाई लाख तो होगी एग्जाम्प्ट और ढाई लाख का पाँच परसेंट हो गया साढ़े बारह हज़ार रुपये। यदि आपकी टैक्सेबल सैलरी है पाँच लाख रुपए तो आपका टैक्स कितना होगा? साढ़े बारह हज़ार रुपये। अब इसी प्रकार जो ट्वेंटी परसेंट टैक्स कैलकुलेट होता है वो होता है पाँच लाख से दस लाख, यानी कि ढाई लाख एग्जाम्प्ट, ढाई लाख का पाँच परसेंट कितने हो गए? पाँच लाख। ढाई लाख तो हमारी एग्जाम्प्ट थी और ढाई लाख हमारी फाइव परसेंट, तो कितने हो गए? पाँच। अब पाँच लाख से दस लाख के बीच में उस पर कैलकुलेट होता है बीस परसेंट, और यदि दस लाख से ऊपर है तो उस पर थर्टी परसेंट टैक्स, ठीक है। मैं अभी आपको यहाँ पर कैलकुलेट करके बता देता हूँ। ये तो हो गया हमारी ढाई लाख रुपए एग्जाम्प्ट, यहाँ पर ढाई लाख रुपए एग्जाम्प्ट होगी, ठीक है। अब ढाई लाख से पाँच लाख, ठीक है, तो कितनी होगी? ढाई लाख, ढाई लाख का पाँच परसेंट यहाँ पर हम कैलकुलेट करेंगे दिस, तो हमें क्या करना है, ढाई लाख का पाँच परसेंट निकालना है, एंटर, कितना हो गया? साढ़े बारह हज़ार रुपये। अब पाँच लाख से दस लाख के बीच में कितने हो गए? पाँच लाख, तो अब इसका हम जो यहाँ पर बीस परसेंट कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, कितना हो गया हमारा यहाँ पर एक लाख रुपए। अब ये यदि हम टोटल करें तो कितना हो गया, ढाई प्लस ढाई पाँच लाख और पाँच लाख, ये हो गए दस लाख। अब हमारी टैक्सेबल इनकम कितनी है, ग्यारह लाख, तो एक लाख रुपए और बचे, तभी तो हमारे ग्यारह होंगे। ढाई लाख प्लस ढाई लाख प्लस पाँच लाख हो गए दस लाख और एक लाख। अब हमारे देखो दस लाख से यदि ऊपर है तो कितना होता है, थर्टी परसेंट टैक्स, ठीक है, तो इसका हम थर्टी परसेंट निकालेंगे यहाँ पर। दिस कितना हो गया, तीस हज़ार रुपये। तो दोस्तों ढाई लाख का एग्जाम था, इस पर हमने कैलकुलेट नहीं किया। ढाई लाख का पाँच परसेंट साढ़े बारह हज़ार रुपये टैक्स बनता है और पाँच लाख का बीस परसेंट एक लाख रुपये हो गया और एक लाख का थर्टी परसेंट हो गया तीस हज़ार रुपये। अब यहाँ पर हम सम का फॉर्मूला लगाएंगे, इनको प्लस करेंगे तो कितना आएगा, कितना हो गया, एक लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ रुपये। ये हो गया ईयरली का टैक्स, टोटल टैक्स यानी कि। अब इस पर फोर परसेंट सेस भी हमें कैलकुलेट करना होगा, तो यहाँ पर हम इसका फोर परसेंट कैलकुलेट करेंगे तो कितना हो गया, सत्तावन सौ रुपये, सेस हो गया फोर परसेंट, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम इसको this plus this, total tax कितना हो गया, एक लाख अड़तालीस हज़ार दो सौ रुपये, ठीक है। अब मंथली TDS की बात करें हम यहाँ पर, तो मंथली TDS के लिए हमें क्या करना होगा, ये तो था पूरा ईयरली, ईयरली का हमारा TDS यहाँ पर कैलकुलेट हुआ है, बट हमें निकालना है मंथ का, तो हम क्या करेंगे, इसे भाग दे देंगे बारह से, तो बारह हज़ार तीन सौ पचास रुपये ये मंथली का TDS हो गया। अब मैं बात करता हूँ रिबेट एट्टी सेवन ए की, फिर उसके बाद मैं बात करूँगा यदि किसी एम्प्लॉय की सैलरी में इंक्रीमेंट होता है तो उसको हम कैसे करेंगे, तो ठीक है, रिबेट एट्टी सेवन ए। तो दोस्तों देखिए, रिबेट एट्टी सेवन ए का TDS की कैलकुलेशन में कोई भी लेना देना नहीं है। जब हम TDS की सैलरी की कैलकुलेशन करते हैं तो रिबेट एट्टी सेवन ए का इसमें कोई भी लेना देना नहीं है, क्योंकि ये होता है हमारा इनकम टैक्स रिटर्न में रिबेट हम क्लेम करते हैं, किसमें, इनकम टैक्स रिटर्न में। यहाँ पर हम इनकम टैक्स रिटर्न फाइल तो नहीं कर रहे हैं, ठीक है, हम यहाँ पर क्या कैलकुलेट कर रहे हैं, TDS on salary, ठीक है। तो रिबेट होती है एट्टी सेवन ए। तो इसका मतलब ये है, यदि आपका, मैं आपको समझा देता हूँ एक बार, यदि आपका टोटल टैक्स, यदि आपका टोटल टैक्स साढ़े बारह हज़ार रुपये बनता है, मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ ईयरली का टैक्स, यदि आपका ईयरली साढ़े बारह हज़ार रुपये टैक्स बनता है तो ये रिबेट, रिबेट होती है एक तरह से डिस्काउंट हम कह सकते हैं कि यदि आपका साढ़े बारह हज़ार रुपये टैक्स बनता है तो आपको एक भी रुपया टैक्स का नहीं देना है, ठीक है। अब जैसे कि मैंने आपको बताया ढाई लाख तो एग्जाम्प्ट होता है, ढाई लाख का पाँच परसेंट साढ़े बारह हज़ार होता है, और रिबेट हमारी कितनी है, साढ़े बारह हज़ार ही। तो यदि आपकी ईयरली इनकम पाँच लाख रुपए है, यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ आईटीआर रिटर्न के अकॉर्डिंग, यदि आपकी इनकम पाँच लाख रुपए है तो उसका टैक्स कितना बनेगा, साढ़े बारह हज़ार रुपये, और आपको रिबेट मिल जाएगी कितने की, साढ़े बारह हज़ार रुपये, ठीक है। तो ये रिबेट यहाँ पर काम आती है, या इससे कम है, पाँच लाख से यदि इनकम कम है तो भी ये रिबेट ली जा सकती है। यदि पाँच लाख एक रुपया भी आपकी इनकम हो गई तो आपका पूरा टैक्स कैलकुलेट होगा, ठीक है, फिर आपको रिबेट नहीं मिलेगी। यदि आपकी पाँच लाख एक रुपये भी हो जाती है तो आपको यहाँ पर रिबेट आप क्लेम नहीं कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं बात करता हूँ किसी भी एम्प्लॉय की सैलरी में यदि इंक्रीमेंट हो जाता है तो क्या करना है। अब इसकी वैसे तो सैलरी थी साढ़े बारह लाख रुपये, लेकिन इसका इंक्रीमेंट हुआ नवंबर में, हमने मान लिया दस परसेंट इंक्रीमेंट हुआ, ठीक है। विदाउट इंक्रीमेंट इसकी सैलरी कितनी है, साढ़े बारह लाख रुपए। अब इसमें नवंबर में इंक्रीमेंट हुआ है तो हम देखिए साढ़े बारह लाख रुपए को मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ एक बार, साढ़े बारह लाख को हम डिवाइड करेंगे बारह से, ठीक है, बारह से हमने डिवाइड करी तो ये आ गई एक मंथ की सैलरी। अब हम क्या करेंगे, इसका इसका टेन परसेंट निकालेंगे। इसका हम मान लेते हैं दस हज़ार चार सौ सत्रह रुपये, ठीक है। ये हो गया इंक्रीमेंट पर मंथ का, मतलब नवंबर से। अब नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च कितने हो गए, पाँच महीने। तो इसको हम क्या करेंगे, इसको दस हज़ार चार सौ सत्तर रुपये को मल्टीप्लाई करेंगे किससे, पाँच महीने से, कितना हो गया बावन हज़ार तिरासी रुपये। ये जो बारह लाख पचास हज़ार रुपये थी ये विदाउट इंक्रीमेंट है। अब इसमें हम क्या करेंगे, जो इंक्रीमेंट की सैलरी है वो और इसमें हम ऐड कर देंगे, कितनी, बावन हज़ार रुपये। तो ये हो गई हमारी प्लस इंक्रीमेंट सैलरी, ठीक है, ये होगी हमारी इंक्रीमेंट की सैलरी। तो दोस्तों ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं TDS on salary part two लेकर आऊँगा। तो दोस्तों यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पार्ट टू वीडियो के लिए मेरा चैनल अभी सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।